नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति को लेकर ट्विटर अभियान आज। झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि राज्य में नियोजन नीति का मामला गंभीर होता जा रहा है। Hemant सरकार के नियोजन नीति को रद्द हुए अढ़ाई महीने से अधिक का समय हो गया है। इसके बाद अब तक नई नियोजन नीति को लागू नहीं की गई है, जिससे राज्य में प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे अभ्यर्थियों में नाराजगी है। उन्हें अपना भविष्य अंधकारमय नजर आ रहा है। देवेंद्र नाथ महतो ने सोशल मीडिया पर राज्य सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि शुक्रवार को ट्विटर पर महाअभियान चलाएंगे। इसका नाम हैशटैग साठ चालीस नाय चल तो होगा। अभियान सुबह दस बजे से चलाया जाएगा। छात्र नेता राज्य में खतियान आधारित नियोजन नीति की मांग कर रहे हैं। बता दें कि पिछले दिनों मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने ऑडियो कॉल सर्वे कर करीब आठ लाख अभ्यर्थियों से नियोजन नीति को लेकर सुझाव मांगा था। इसमें तिहत्तर प्रतिशत युवाओं ने 2016 वाली नियोजन नीति के पक्ष में जवाब दिया था। Jharkhand में मौसम का मिजाज बदल रहा है। होली के दिन बारिश होने से मौसम में परिवर्तन देखने को मिला है। ऐसे में बीते बुधवार से ही राज्य के कई जिलों में बारिश और वज्रपात की घटनाएं सामने आ रही है। बता दें कि चतरा, पूर्वी सिंहभूम, गढ़वा, पलामू, Ranchi सहित कुछ जिलों में अगले दो से तीन घंटे में बारिश की संभावना जताई जा रही है। इसी के साथ मध्य दर्जे की मेघ गर्जन और वज्रपात भी हो सकते हैं। Ranchi समेत कई जिलों में सुबह सुबह बूंदाबांदी भी हुई है। तेज हवाएं भी चली है, जिससे तापमान 4.8 डिग्री लुढ़क गया है। होली के दिन हुई हल्की बारिश से मौसम सुहाना हो गया है। Jharkhand के आदर्श गांव के किसानों को ऑर्गेनिक खेती पर जोर। सांसद आदर्श ग्राम योजना के संयुक्त सचिव नवीन कुमार शाह की अध्यक्षता में सांसद आदर्श ग्राम योजना की समीक्षा की गई। इस मौके पर उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि सभी आदर्श गांव के किसानों को ऑर्गेनिक खेती के लिए प्रेरित करें और उन्हें कृषि के आधुनिक माध्यमों के बारे में जानकारी दे। इससे किसानों को रोजगार के नए अवसर भी मिलेंगे। उन्होंने चयनित गांवों के लिए विलेज एनुअल एक्शन प्लान बनाने का निर्देश दिया है। बता दें, राज्य में चल रही योजनाओं के क्रियान्वयन पर चर्चा करते हुए उन्होंने निर्देश दिया है कि कार्य योजना का रोड मैप तैयार किया जाए। नवीन शाह ने जानकारी दी है कि ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा 9 मार्च से 11 मार्च 2023 तक Ranchi, खूंटी एवं लोहरदगा सहित राज्य के विभिन्न जिलों का दौरा कर ग्रामीण विकास योजनाओं का निरीक्षण किया जाएगा। होली में जाम छलका रहे पांच पुलिसकर्मियों को गोड्डा एसपी ने किया सस्पेंड। होली में जाम छलका रहे महगामा थाना में प्रतिनियुक्त पुलिसकर्मियों का वीडियो गुरुवार 9 मार्च 2023 को वायरल होने के बाद पुलिसकर्मियों पर गाज गिरी है। बता दें, गोड्डा एसपी नाथू सिंह मीना द्वारा महगामा थाना में प्रतिनियुक्त दो जमादार सहित तीन आरक्षी यानी कुल पाँच पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है।
साथ ही सभी को लाइन हाजिर कर दिया गया है। निलंबित होने वाले पुलिसकर्मियों में एएसआई विपिन बिहारी राय, एएसआई राधा कृष्ण सिंह, आरक्षी सौ सत्येंद्र नारायण सिंह, आरक्षी कृष्ण कुमार सिंह और आरक्षी प्यारे मोहन सिंह को निलंबित कर दिया गया है। साहेबगंज में धू धू कर जली rail bogie. Sahebganj railway station से 200 मीटर दूर रिफ्यूजी कॉलोनी स्थित साहेबगंज सकरी गली एंड न्यू सिख लाइन में खड़ी तीन बोगी में से एक जनरल बोगी में गुरुवार शाम अचानक आग लग गई। देखते ही देखते आग रेल डिब्बे में फैल गई। वहीं रेलवे अधिकारियों को इसकी सूचना मिलते ही स्टेशन मास्टर राजेंद्र पासवान सहित अन्य घटनास्थल पर पहुंचे और दो रेल डिब्बे को जलती हुई बोगी से आग अलग किया। बता दें, रेल सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार रेलवे को आग लगने की सूचना शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर मिला। वहीं दमकल की गाड़ियां शाम पाँच बजकर पैंतीस मिनट पर मौके पर पहुंची। अग्निशमन पदाधिकारी मनोज कुमार शुक्ला के नेतृत्व में दमकल की गाड़ियां पहुंची और आग बुझाने का कार्य में लग गई। नेमरा पहुंचे cm Hemant, सरना स्थल पर विधिवत बाहा पूजा की। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन गुरुवार को अपने पैतृक गांव गोला प्रखंड के नेमरा में बाहा पूजा में शामिल हुए। इस दौरान वे अपने पारंपरिक परिधान में नजर आए। साथ ही उन्होंने अपने परिजनों के साथ सरना स्थल पहुंचकर विधिवत बाहा पूजा किया। इस दौरान यहां ढोल नगाड़े के साथ सीएम का स्वागत किया गया। पूजा अर्चना के बाद सीएम सरना स्थल से पुनः वापस आवास पहुंचे, जहां आवास में भी विधिवत पूजा अर्चना की गई। बताया जाता है कि cm Hemant सोरेन समाज के माझी हड़ाम हैं, जिस कारण वे प्रत्येक वर्ष नेमरा पहुंचकर बाहा पूजा में शामिल होते हैं। इस दौरान यहां कुल देवता की भी पूजा अर्चना की गई। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए सीएम की मां रूपी सोरेन, पत्नी कल्पना सोरेन एवं भाभी जामा विधायक सीता सोरेन सहित परिवार के अन्य सदस्य भी नेमरा पहुंचे थे। गढ़वा मामले में घंटों सड़क जाम व धरना प्रदर्शन के बाद हुआ समझौता। गढ़वा के कांडी में पदाधिकारियों और ग्रामीण के बीच समझौता वार्ता के बाद करीब पाँच घंटे से सड़क जाम और धरना प्रदर्शन समाप्त हो गया है। जानकारी हो कि बुधवार की शाम होली के दिन डीजे बजाने के बाद पर पुलिस व ग्रामीणों के साथ कांडी बाजार में हल्की झड़प हो गई थी। पुलिस ने बल प्रयोग किया था और इसमें कई लोग घायल हो गए थे। इसके बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने भी पुलिस गाड़ी पर पथरा चलाकर शीशा तोड़ दिया। साथ ही गुरुवार की सुबह से छोटी बड़ी सभी दुकानें बंद रखते हुए कांडी कर्णपुरी चौक पर धरना कर सैकड़ों ग्रामीण बैठ गए। कस्तूरबा विद्यालयों में छात्रों की सुरक्षा को लेकर सरकार गंभीर। राज्य में संचालित कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालयों में हाल के दिनों में कुछ घटनाओं के बाद राज्य सरकार वहां पढ़ने वाली छात्राओं की सुरक्षा और उनकी समस्याओं के निदान को लेकर गंभीर हुई। अब इन विद्यालयों के अलावा Jharkhand बालिका आवासीय विद्यालयों में छात्राओं की सुरक्षा का नियमित ऑडिट होगा। मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य कार्यकारिणी समिति ने यह निर्णय लेते हुए इसका अनुपालन के निर्देश स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग तथा परिषद के पदाधिकारी को दिए हैं।
Jharkhand के स्कूलों में पाँच दिन अंडा वितरण पर लगा ग्रहण। Jharkhand में कक्षा एक से आठ तक करीब इकतालीस लाख बच्चे नामांकित हैं। एक अनुमान के मुताबिक औसतन हर दिन साठ से पैंसठ प्रतिशत बच्चे स्कूल पहुंचते हैं। लिहाजा हर दिन करीब 25 से 28 लाख बच्चों के बीच एमडीएम का वितरण होता है। खास बात यह है कि एमडीएम का 60 फीसदी खर्च केंद्र सरकार तथा 40 फीसदी राज्य सरकार वहन करती है। लेकिन राज्य सरकार ने अपने स्तर से सप्ताह में पाँच दिन अंडा वितरण की बात शुरू की थी, जो अभी तक बात ही बनी हुई है। अहम बात है कि इसी घोषणा के जरिए सीएम ने ग्रामीण पशुपालकों और महिलाओं से अपील की थी कि वे ज़्यादा से ज़्यादा मुर्गियां पालें। सरकार दूसरे राज्य के बजाय अपनों से अंडे खरीदेगी, लेकिन अब सरकार खुद बैकफुट पर आ गई है। फैसला लेने और घोषणा करने के मामले में Jharkhand एक अजूबा राज्य बन गया है। यहाँ फैसले लेने के बाद फैसले की समीक्षा की जाती है। बता दें, नियोजन नीति के मामले में भी ऐसा ही हुआ था। 24 मार्च की मैट्रिक इंटर की परीक्षा की तिथि बदली। जैक ने सरहुल के दिन 24 मार्च को होने वाली मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तिथि बदल दी है। मैट्रिक की 24 मार्च को होने वाली परीक्षा 25 मार्च व इंटर की परीक्षा 5 अप्रैल को होगी। 24 मार्च को मैट्रिक के गणित और इंटर के भूविज्ञान, व्यावसायिक अध्ययन और मनोविज्ञान की परीक्षा होनी थी। Ranchi स्मार्ट सिटी में रहेंगे आम से लेकर खास लोग। राजधानी Ranchi के धुरवा में बन रहे स्मार्ट सिटी में अमीरों के साथ साथ गरीबों का भी आशियाना रहेगा। इस दिशा में राज्य सरकार ने कदम बढ़ाते हुए धुरवा में करीब सोलह हजार फ्लैट बनाने का निर्णय लिया है। नगर विकास विभाग के इस प्रस्ताव पर हाउसिंग बोर्ड को इसकी जिम्मेदारी दी गई है। विभाग ने नए हाउसिंग कॉलोनी बनाने को लेकर कार्य योजना तैयार कर ली है। इस नए हाउसिंग कॉलोनी में आर्थिक रूप से ध्यान में रखकर हर वर्ग के लोगों को समाहित करने की तैयारी की जा रही है। धुरवा में बन रहे स्मार्ट सिटी में मिडिल इनकम ग्रुप के साथ हाई इनकम ग्रुप और लो इनकम ग्रुप के भी आवास बनाए जाएंगे। बता दें, फ्लैट तैयार होने के बाद इसका मूल्य निर्धारित कर बेचा जाएगा। केरल की तरह Jharkhand में भी विकसित की जा रही पंचकर्म चिकित्सा पद्धति। प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण जंगल, झाड़, पठार और पहाड़ से गिरने वाली कई विहंगम जलप्रपात वाले प्रदेश Jharkhand को अब पंचकर्म चिकित्सा पद्धति में केरल के तर्ज पर विकसित करने की योजना बन रही है। सरकार की योजना पर्यटन केंद्रों पर पंचकर्म चिकित्सा केंद्र खोलने की है ताकि हेल्थ टूरिज्म के क्षेत्र में Jharkhand पर्यटकों के लिए बेस्ट डेस्टिनेशन हो। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य के प्रमुख पर्यटन स्थलों में अत्याधुनिक पंचकर्म चिकित्सा केंद्र खोलने की इच्छा जताई है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की सोच के अनुरूप पर्यटन केंद्रों पर आयुर्वेद की एक विद्या पंचकर्म का केंद्र खोलने के लिए पर्यटन विभाग और स्वास्थ्य विभाग की टीम मिलकर काम करेगी।
26 मार्च को सीसीएल कराएगा coal marathon. Central coal field limited के तत्वाधान में 26 मार्च को Ranchi में कोल मैराथन का आयोजन किया जाएगा। इस योजना में पुरुषों और महिलाओं के लिए दौड़ की चार श्रेणियां तय की गई है। इसमें पूर्ण मैराथन, हाफ मैराथन, 10 किलोमीटर और 5 किलोमीटर की दौड़ शामिल है। पूर्ण मैराथन बयालीस पॉइंट एक सौ पंचानवे का होगा, जबकि हाफ मैराथन इक्कीस पॉइंट जीरो नौ आठ किलोमीटर का होगा। कार्यक्रम के लिए प्रतियोगियों को पंजीकरण कराना होगा। इसके लिए शुल्क निर्धारित किए गए हैं। फुल मैराथन के लिए एक हज़ार, हाफ मैराथन के लिए सात सौ पचास रुपये और दस किलोमीटर के लिए तीन सौ रुपये और पाँच किलोमीटर के एक सौ रुपये देना होगा। बता दें, पहला स्थान को तीन लाख रुपए और दूसरा स्थान को दो लाख, तीसरा स्थान को एक लाख, चौथा स्थान को साठ हज़ार, पांचवा स्थान को चालीस हज़ार और छठा स्थान को तीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। 18 से 19 मार्च को केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा का सिमडेगा दौरा। भारतीय जनता पार्टी के जिला कार्यक्रम स्थित जिला अध्यक्ष लक्ष्मण बड़ाई की अध्यक्षता में बैठक हुई। जिला मंत्री तुलसी कुमार साहू ने बताया कि बैठक में मुख्य रूप से केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के 18 से 19 मार्च के सिमडेगा दौरे पर चर्चा हुई। केंद्रीय मंत्री के दो दिवसीय सिमडेगा दौरे के कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई है। सिमडेगा जिला में सांसद खेल प्रतियोगिता कराना भी सुनिश्चित हुआ है। इसको लेकर भी विचार विमर्श किया गया। बैठक में भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य दुर्गा विजय सिंह शामिल थे। शिक्षक नियुक्ति में हो रहा आरक्षण रोस्टर का उल्लंघन। संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित प्रतियोगिता परीक्षा में आरक्षण रोस्टर के उल्लंघन का आरोप लगा है। यह आरोप 2016 में हुई परीक्षा में इतिहास और नागरिक शास्त्र विषयों के याचिकाकर्ताओं ने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग पर लगाया है। आरोप लगाने के साथ अभ्यर्थियों ने आजसू सुप्रीमो सह सिल्ली विधायक सुदेश महतो को पत्र भी लिखा है। अभ्यर्थियों का कहना है कि चयन में सर्वोच्च न्यायालय के दिए अंतिम आदेश का उल्लंघन किया जा रहा है। इतिहास और नागरिक शास्त्र विषय में रिजर्व कैटेगरी के याचिकाकर्ताओं को मिले अंक अगर जनरल वर्ग के अंक के बराबर या इससे अधिक है तो भी उसका रिजल्ट रिजर्व कैटेगरी में ही दिया जा रहा है। बर्ड फ्लू का जायजा लेने Ranchi पहुंची केंद्रीय टीम। बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद गुरुवार को एक केंद्रीय टीम बुधवार शाम Ranchi पहुंची। इस टीम का नेतृत्व अधिराज मित्रा कर रहे हैं। टीम ने गुरुवार को जेल चौक व आवास के क्षेत्रों का गहन निरीक्षण किया। शुक्रवार को भी टीम इलाके का मुआयना करेगी। उसके बाद अधिकारियों के साथ बैठक कर नियंत्रण को लेकर दिशा निर्देश देगी। बता दें कि जेल चौक के पास स्थित एक आवासीय परिसर में बीते दिनों कई मुर्गियां मर गई थी। बाद में इसका सैंपल जांच के लिए भेजा गया था। यहां बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है। इसके बाद जिला प्रशासन ने रैपिड रिस्पांस टीम का गठन किया था।
विद्यार्थियों को इसी माह छात्रवृत्ति का होगा भुगतान। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को इसी महीने मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति का भुगतान किया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। इसमें सबसे ज़्यादा नौवीं के पंद्रह हज़ार एक सौ उनचास छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति की राशि मिलेगी, जबकि सबसे कम बारहवीं के ग्यारह हज़ार एक सौ बाईस छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति का लाभ दिया जाएगा। बता दें, पहली से चौथी कक्षा के छात्र छात्राओं को पाँच सौ रुपये, पाँचवीं से छठी को एक हज़ार रुपये, सातवीं से दसवीं को पंद्रह सौ रुपये और ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र छात्राओं के लिए तेईस सौ रुपये छात्रवृत्ति के रूप में मिलेंगे। Jharkhand में भी बढ़ सकता है H three N two influenza. देश के विभिन्न राज्यों की तरह Jharkhand में भी H three N two influenza फैलने की आशंका है। लक्षण को नज़रअंदाज करना लोगों को भारी पड़ सकता है। कोरोना के समान लक्षण वाली बीमारी तेजी से फैल सकती है। इस बीमारी से जान जाने का खतरा बना रहता है। रिम्स के विशेषज्ञ चिकित्सक डॉक्टर संजय ने बताया है कि इस बीमारी में लोगों को लंबी खांसी, सांस फूलने, शरीर में लगातार थकान की शिकायत रहती है। ऐसे में लोगों को बिना समय गंवाए जांच कराना चाहिए। Jharkhand में अंधविश्वास। गुमला में अंधविश्वास खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन कहीं न कहीं अंधविश्वास की घटना देखने को मिल जाती है। इस बार गुमला सदर अस्पताल में ही अंधविश्वास का खेल शुरू कर दिया गया। बता दें, गुमला प्रखंड के अम्बवा गांव निवासी बीमार युवती के परिजन सदर अस्पताल में ही युवती का ओझा गुनी को बुलाकर झाड़ फूंक कराने लगे, जिसके बाद अस्पताल में मौजूद चिकित्सकों ने इसे अंधविश्वास बताते हुए अस्पताल में इलाज करने से मना कर दिया। वहीं कर्मचारी और गार्ड ने उन्हें ऐसा करने से मना किया। इसके बाद वे लोग सदर अस्पताल के बाहर चले गए और युवती का झाड़ फूंक से इलाज कराना लगे। प्रिंट रेट से अधिक शराब की वसूली जा रही कीमत। गुमला जिला स्थित सिसई प्रखंड के सरकारी अंग्रेजी शराब दुकान में प्रिंट रेट से अधिक कीमत लेने से आक्रोशित ग्राहकों ने जमकर हंगामा किया। हंगामे की सूचना पर पुलिस अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचकर मामले को शांत कराया। पुलिस की हस्तक्षेप के बावजूद दुकानदार प्रिंट रेट में शराब बेचने को तैयार नहीं है। मजबूरन ग्राहकों को अधिक कीमत में शराब खरीदना पड़ा है। बता दें, इस संबंध में ग्राहकों ने कहा है कि सिसई प्रखंड के एकमात्र सरकारी अंग्रेजी शराब दुकान में ग्राहकों को प्रिंट रेट पर शराब नहीं मिलती है। धन्यवाद।